इंडिया ये आपको कल सुनाई देगा क्योंकि कल होने जा रहा है महा मुकाबला क्रिकेट के उस व्मांच की बात करते हैं जिसका इंतजार मैं और गितिका कर रहे हैं, फैंस कर रहे हैं, पूरा देश कर रहा है 14 तारिक, 14 तारिक को भारत और पाकिस्तान का महा मुकाबला होने वाला है इस मैच को देखने सबसे ज्यादा मुंबई से लोगों की पहुंचने की उमीद है इसलिए खेल प्रेमियों के लिए पश्चमी रेलवे ने खास मेवस्था की है दो स्पेशल ट्रेन चलाने का एलान किया है पहली ट्रेन आज राद साठे नौ बजे मुंबई से चलेगी तो दूसरी राद 11 बच कर 20 मिनट पर मुंबई से क्रिकेट प्रेमियों को लेकर प्रस्थान करेगी पांच अक्टूबर से शुरू हुए वर्ल्ड कप का कारवा धीरे धीरे रोमांच के चरब के और बढ़ रहा है लेकिन सबसे ज़्यादा अगर किसी मैच को लेकर क्रिकेट फैंस में दिवानगी देखी जा रही है तो वो है 14 अक्टूबर को होने वाला भारत पाकिस्तान का मुकाबला इस मैच को लेकर दर्शकों में उत्साह आसमान पर है वैसे भी भारत पाकिस्तान के बीच होने वाले हर मैच को लेकर अलग तरह का रोमांच क्रिकेट फैंस में देखा जाता है और अगर मुकाबला वर्ल्ड कप में हो तो बात ही कुछ और होती है इसलिए भारत पाकिस्तान मुकाबले को मदर ओफ आल बैटल भी कहा जाता है क्योंकि इसका इंतजार हर क्रिकेट प्रेमी करता है इसलिए भारत पाक का मैच देखने के लिए एहमदाबाद में फैंस का जमावडा बढ़ने लगा है एहमदाबाद के कारोबारियों ने मैच को लेकर काफी पहले से तैयारी शुरू कर दी थी होटेल्स करीब-करीब फूल हो चुके हैं फ्लाइट्स के टिक्टो के रेट्स डिवान बढ़ने के साथ आस्मान पर है लेकिन मुंबाई से एहमदाबाद आने वाले क्रिकेट के दिवानों के लिए रेलवे ने भी खास तैयारी की है मुंबई से एमदाबाद आने वाली रेगूलर ट्रेनों में जगा नहीं है इसलिए विस्टर्न रेल्वे ने क्रिकेट फैंस के लिए स्पेशल ट्रेन चलानी के घोश्टना की है जो 13 अक्टूबर को मुंबई सेंटरल स्टेशन से एमदाबाद के लिए रवान होगी जो मुंबई से एमदाबाद इतनी ट्रेन्स चल लिए वो काफी वो सारी ट्रेन्स फुल हो गई है इसको देखते हुए हमने स्पेशल ट्रेन सर्विसेज चलाई है जो कि 13 तारिक को रात्री में 21 बच के 30 मेट पर आने कि 9.30 पीम को मुंबई से निकलेगी इस ट्रेन में यात्रा करने के लिए लोगों को आम ट्रेनों के मुकाबले किराया थोड़ा ज़्यादा देना पड़ेगा जो 20 से 25 फिजदी के बीच होगा हलाकि इस स्पेशल ट्रेन के सारी टिक्टे बुक हो चुकी है इसलिए रेल्वे ने एक और ट्रेन चलाने की घोशना किये है जो 13 अक्टूबर को रात 11 बचकर 20 मिनट पर मुंबई से चलकर सुबह 7 बचकर 20 मिनट पर एहमदाबाद पहुचेगी इंडिया पाकिस्तान मुकाबले को लेकर लोगों में खासा उत्सा है और वहीं वेस्टर्न डिल्वे दारा भी जब एक्स्टर ट्रेन शुरू कर दिये है वहीं लोग भी भारी तादाद में अमदाबाद तक पहुच रहे हैं कैमरामेन साहिल चोहान के साथ पारजदामा गुड़नीस टुडे